ऑनलाइन टिप्स के लिए और गैजेट अपडेट के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं Mi notebook ultra और Mi notebook pro के बारे में, जो कि अभी हाल ही में Xiaomi ने लॉन्च किया है। इसके फीचर्स के बारे में बात करूं तो ये एक लेज़र मशीन जिसको बोलते हैं, जिसको सी एन सी मशीन बोलते हैं, उससे कट होके इसका एक एक पार्ट उससे कट होके फिनिश होके निकला है। मतलब ये हैंडमेड नहीं है, लेज़र मशीन से निकला है। जैसे मोबाइल में फिंगर प्रिंट होता है, फिंगर अनलॉक होता है, उसी तरह इस लैपटॉप में भी फिंगर प्रिंट अनलॉक है। साथ ही साथ इसके जो बटन है सीजर मैकेनिज्म से बने हुए बटन है, जो कि अंदर नहीं जाते हैं दबाने पे, या फिर आप ये बोल दीजिए कि जल्दी ख़राब नहीं होते हैं, और बटन के नीचे से एक बैकलिट लाइट निकलती है। और इसका जो टच पैड है काफ़ी बड़ा है, मतलब जो पुराने लैपटॉप आते थे ओल्ड वाले, उसमें टच पैड छोटा हुआ करता था, इसका टच पैड बड़ा है। इसमें दो वेरिएंट आपको देखने मिलेंगे, एक पंद्रह इंच का, एक चौदह इंच का वेरिएंट। जो पंद्रह इंच वाला वेरिएंट है उसका जो स्क्रीन रेशो है वो थोड़ा बड़ा है चौदह इंच वाले से, और उसकी हाइट का जो है स्क्रीन रेशो वो भी बड़ा है। साथ में अपनी आंखें जो रियल कलर देखती है आर जी बी, मतलब रेड ग्रीन ब्लू, इस लैपटॉप में भी R G B pure colour use किए गए हैं, जो कि काफ़ी अच्छे हैं। और साथ ही साथ जो वेब डिज़ाइनर है या फिर फोटोशॉप एडिटर है उनके लिए काफ़ी अच्छा लैपटॉप है, क्योंकि देखिए इसका पिक्सल्स भी काफ़ी ज़्यादा है। और जो आप इसमें मूवी देखेंगे या गेम खेलेंगे तो उनके लिए भी अच्छा है, क्योंकि जो रिफ्रेश रेट है जैसे कि आप देख सकते हैं वो भी काफ़ी स्मूथिंग चल रहा है, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है इसमें। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इसमें three point five M M का एयरपोर्ट जैक है, मतलब साथ में जो है टाइप सी डायरेक्ट कनेक्शन है, H D M I connection है, यू एस बी कीबोर्ड है और थंडरबोल्ट कनेक्शन है। और इलेवन जनरेशन का कोर प्रोसेसर इसमें यूज़ किया गया है, जो कि इसमें रैम हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा सोलह जी बी का हो। और वाईफाई की टेक्नोलॉजी भी वाईफाई सिक्स यूज़ की गई है, जो कि काफ़ी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, दो हज़ार इक्कीस में आई है। इसमें बारह घंटे की बैटरी लाइफ है बैटरी की, वो भी काफ़ी अच्छी है। जल दिन भर की बारह घंटे की बैटरी लाइफ ज़्यादातर लैपटॉप में देखने नहीं मिलती है। तो Xiaomi ने ये इतना अच्छा लैपटॉप हाल ही में लॉन्च किया है। तो दोस्तों जाते जाते आपको इतना ही बोलना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में। Thank you very much.